दोस्तों, हमारा ये एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने पूछा है, सर मैंने सेटलमेंट तीन ईएमआई में किया था, लेकिन इनिशियल मतलब पहला जो पेमेंट है वो मिस हो गया। अब मिस हो गया मतलब एक दो दिन या तीन दिन हो सकता है लेट हो गया, तो अब इस सिनेरियो में क्या आगे उनको ये पेमेंट करना है एज पर सेटलमेंट टर्म या फिर नहीं करना है? दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए क्योंकि आप में से ऐसे बहुत लोग होंगे जो इन फ्यूचर सेटलमेंट करने जाओगे, तो इसीलिए इस टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि आपको भी पता रहे अगर ऐसा सिनेरियो आपके साथ भी होता है तो आपको आगे क्या करना है। सो दोस्तों वीडियो में आगे जाने से पहले बताना चाहूँगा कि सेटलमेंट रिगार्डिंग मैंने एक सीरीज़ बना के रखा है जहाँ पे आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिलेगा, मतलब कितने अमाउंट में सेटलमेंट होता है, कैसे नेगोशिएट करना है, कौन कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पे ध्यान रखना है, सिविल पे क्या इंपैक्ट होगा, सारा टॉपिक मैंने कवर किया है सेटलमेंट के ऊपर। उसका जो लिंक है, प्लेलिस्ट है, वो अगर आप एक बार देख लोगे तो आपको सेटलमेंट रिगार्डिंग I hope कोई भी क्वेश्चन नहीं रहेगा। सो अगर आपने वो सीरीज़ नहीं देखा है तो जाके आप देख सकते हो। इन फ्यूचर अगर आपको भी सेटलमेंट करना है तो उसका लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप चेकआउट कर सकते हो। सो फिलहाल दोस्तों आज का जो टॉपिक है उसके ऊपर हम लोग डिस्कस करते हैं कि अगर आपको कोई भी कंपनी या बैंक दो या तीन या चार इंस्टॉलमेंट में सेटलमेंट करने का सुविधा दे रहा है तो उस सिनारियो में अगर जो डेट है उस डेट से एक या दो दिन लेट हो जाता है तो उस सिनारियो में क्या वो सेटलमेंट मान्य होगा कि नहीं होगा? अगर मान्य होता है तो क्या होगा, नहीं मान्य होता है तो क्या होगा। दोस्तों देखिए, सबसे पहले बता देना चाहूँगा जो सेटलमेंट लेटर आता है वहाँ पे आपको साफ-साफ अमाउंट और डेट लिखा रहता है, मतलब कितना अमाउंट का पे करना है और कौन सा डेट में करना है, वो सारा आपको इन्फॉर्मेशन लिखा रहता है। अगर दोस्तों बाई चांस अगर आप उस डेट पे नहीं करते हो, एक से दो दिन भी लेट हो जाता है, तो उस सिनारियो में आपका सेटलमेंट जो है एज पर एग्रीमेंट कैंसिल हो जाएगा। जी दोस्तों, कैंसिल हो जाएगा, चाहे एक दिन लेट हुआ, चाहे दो दिन लेट हुआ, चाहे तीन दिन लेट हुआ, अगर उस डेट से पहले आप पेमेंट नहीं करते हो तो आपका सेटलमेंट नहीं होगा और जो भी आप पेमेंट करोगे वो आपका आउटस्टैंडिंग के साथ एडजस्ट होगा, मतलब जो भी पेनल्टी, लेट पेमेंट चार्जेस, जो भी इंटरेस्ट रेट लगाए उसके साथ एडजस्ट होगा, कोई भी प्रिंसिपल अमाउंट के साथ एडजस्ट नहीं होगा और उस सिनारियो में आपका पैसा जो है बेकार हो जाएगा। तो उस सिनारियो में क्या करना है, उस सिनारियो में दोबारा आपको सेटलमेंट के लिए नेगोशिएट करना है, दोबारा आपको सेटलमेंट एग्रीमेंट पेपर या सेटलमेंट लेटर लेना है और उसके हिसाब से आपको आगे फर्दर पेमेंट करना है। पुराना के हिसाब से करोगे तो आपको सेटलमेंट नहीं होगा। दोस्तों I hope आपकी ये टॉपिक क्लियर हो चुका होगा। सो फ्यूचर में अगर आपके साथ भी ऐसा सिनारियो आता है तो आपको पता होगा तो आपको क्या करना है। सो दोस्तों हम मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ टॉपिक के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।